लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस को लेकर मायावती अभी भी अपने पत्ते खोलने को तैयार नहीं है। बसपा एक तरफ एकला चलो की बात करती है, भाजपा और कांग्रेस पर एक बराबर हमला करती है, लेकिन दूसरी तरफ इस बात के भी संकेत देती है कि वो किसी के साथ भी जा सकती है। मायावती ने गुरुवार को पार्टी कार्यालय पर अपने संबोधन में जो कुछ कहा, उससे तो यही पता चलता है कि बसपा समय आने पर एनडीए या I N D I A में से किसी का भी हिस्सा हो सकती है। बसपा सुप्रीमो मायावती ने गुरुवार को लखनऊ में पार्टी कार्यालय पर मीडिया से बातचीत की। अपने बयान में मायावती ने सत्ता और विपक्ष को बराबर की डोज दी। इस दौरान उन्होंने न केवल संसद की घटना को लेकर भाजपा पर निशाना साधा, बल्कि विपक्षी गठबंधन पर भी हमला बोला। उन्होंने विपक्षी सांसदों के निलंबन और बिना विपक्ष के संसद में विधेयक पारित होने को लेकर भाजपा को घेरा, तो सदन के बाहर कथित तौर पर की गई उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की मिमिक्री को लेकर विपक्ष को भी नसीहत दे डाली।
हमारी पार्टी का ये मानना है कि संसद के वर्तमान सत्र के दौरान दोनों सदनों के रिकॉर्ड संख्या में लगभग डेढ़ सौ विपक्षी सांसदों का निलंबन होना सरकार व विपक्ष के लिए भी कोई गुड वर्क व अच्छा कीर्तिमान नहीं है। इसके लिए कसूरवार कोई भी हो, किंतु संसदीय इतिहास के लिए ये घटना अति दुखद, दुर्भाग्यपूर्ण व लोगों के विश्वास को आघात पहुंचाने वाला है। और इसी दौरान माननीय राज्यसभा सभापति का संसद परिसर में निलंबित सांसदों द्वारा मजाक उड़ाने का वीडियो वायरल होना भी अनुचित व अशोभनीय है। साथ ही विपक्ष विहीन संसद में आम जन के हित से, देश व आम जनहित से जुड़े अति महत्वपूर्ण विधेयकों का पारित होना भी ये अच्छी परंपरा नहीं है।
मीडिया से बातचीत में बसपा सुप्रीमो ने विपक्षी गठबंधन के नेताओं को चेतावनी भी दी। मायावती ने कहा कि विपक्षी गठबंधन में जो भी पार्टी में शामिल नहीं है, उसके बारे में टीका टिप्पणी करना ठीक नहीं है, क्योंकि कब किसको किसकी जरूरत पड़ जाए ये किसी को पता नहीं। इस दौरान उन्होंने समाजवादी पार्टी का उदाहरण भी दिया।
इसके अलावा विपक्ष के गठबंधन में बीएसपी सहित अन्य जो भी पार्टियां शामिल नहीं हैं, बीएसपी सहित अन्य जो भी विपक्षी पार्टियां शामिल नहीं हैं, तो उनके बारे में किसी को भी बेफजूल कोई भी टीका टिप्पणी करना उचित नहीं है तथा इससे इनको बचना चाहिए। मेरी इनको यही सलाह भी है, क्योंकि भविष्य में देश व जनहित में कब किसको किसी की भी जरूरत पड़ जाए ये कुछ भी कहा नहीं जा सकता है। अर्थात फिर ऐसे लोगों को व पार्टियों को भी काफी शर्मिंदगी उठानी पड़े, ये ठीक नहीं है।
और इस मामले में खासकर समाजवादी पार्टी इस बात का जीता जागता उदाहरण भी है।
इससे पहले बुधवार को मायावती के उत्तराधिकारी और बसपा के राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद ने भी एक एक्स पोस्ट के जरिए विपक्षी गठबंधन और भाजपा पर एक समान मात्रा में हमला बोला था। बसपा सुप्रीमो मायावती ने जिस तरह से दोनों ही खेमों पर हमला बोला है, उससे ये साफ है कि बसपा न्यूट्रल रहकर एकला चलो वाली नीति पर ही दो हज़ार चौबीस के चुनावी समर में उतरेगी। लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने कब किसको किसकी जरूरत पड़ जाए बोलकर अपने द्वार भी खोल रखे हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि आगे हाथी की चाल क्या कुछ होने वाली है। Bureau report, India public Khabar. तो फिलहाल के लिए राजनीति से जुड़ी इस खास खबर में अभी के लिए बस इतना ही। ये पूरी खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स में जरूर बताएं और देश प्रदेश और दुनिया की तमाम खबरों से पल पल रहने के लिए अपडेट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल India Public Khabar और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।